हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड, आज की वीडियो लेक्चर में हम लोग जानेंगे कि Indian Navy SSR और MR में जो वैकेंसी आया हुआ है उसमें फॉर्म कब से कब तक अप्लाई होगा और फॉर्म भरने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा। तो फ्रेंड, बिना देर के चलते हैं वीडियो के टॉपिक पर और डॉक्यूमेंट के बारे में समझते हैं। इसमें पहले नंबर का जो डॉक्यूमेंट लगेगा फ्रेंड, वो 10वां और 12वां का मार्कशीट लगेगा। जो विद्यार्थी फ्रेंड Indian Navy MR में भरना चाहते हैं उनका 10वां का मार्कशीट लगेगा और जो Indian Navy SSR में भरना चाहते हैं उनका 12वां का मार्कशीट लगेगा। और SSR में फॉर्म भरने के लिए 12वां में फ्रेंड साइंस से आप लोग 12वां किए हुए हैं तो ही आप लोग फॉर्म भर सकते हैं। देखिए, MR के लिए 10वां का आप लोग का मार्कशीट लगेगा, 10वां पास रहना चाहिए किसी भी सब्जेक्ट से। और SSR में फ्रेंड 12वां पास रहना चाहिए साइंस सब्जेक्ट से, समझे ना। और दूसरा फ्रेंड आप लोग का आधार कार्ड लगेगा, जो आप लोग को पहचान पत्र के रूप में रहेगा आधार कार्ड, या आधार कार्ड नहीं है तो ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हैं, पैन कार्ड दे सकते हैं, वोटर कार्ड दे सकते हैं आधार कार्ड के जगह। लेकिन आप लोग को आधार कार्ड रहना जरूरी है, जिसका डेट ऑफ बर्थ फ्रेंड वो 10th का जो सर्टिफिकेट होता है ना, 10th और 12th का सर्टिफिकेट से मैच करना चाहिए आधार कार्ड पर जो अतिरिक्त नाम रहता है और डेट ऑफ बर्थ रहता है, समझे ना फ्रेंड। आप लोग को 10th और 12th का मार्कशीट लगेगा, आधार कार्ड लगेगा, समझे ना। फिर फ्रेंड आप लोग का कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा, जाति प्रमाण पत्र लगेगा, कोई OBC का है, कोई SC ST का है, समझे ना, अलग अलग जातियों का रहते हैं, कोई EWS का है, तो सभी का कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा, समझे ना फ्रेंड। और निवास प्रमाण पत्र लगेगा, निवास प्रमाण पत्र भी आप लोग को लगेगा। और यहाँ पर करेक्टर सर्टिफिकेट है फ्रेंड, यानी चरित्र प्रमाण पत्र। चरित्र प्रमाण पत्र तो अभी फॉर्म भरते वक्त नहीं लगेगा फ्रेंड, लेकिन जैसे ही आप लोग का परीक्षा होता है तो आगे आप लोग को चरित्र प्रमाण पत्र भी खोजेगा। अभी आप लोग को आधार कार्ड लगेगा, अभी आप लोग को 10वां 12वां का मार्कशीट लगेगा, आधार कार्ड लगेगा, कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा, निवास प्रमाण पत्र लगेगा और कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी बनवा लेते हैं तो अच्छा ही रहेगा। ये आप लोग को ऑनलाइन अप्लाई करना होगा, उसके बाद आप लोग को थाना से कॉल आएगा, थाना में जाना होगा, फिर आप लोग को ये वाला ऑनलाइन आप लोग इसको डाउनलोड कर ले सकते हैं, समझे ना। छठा डॉक्यूमेंट की बात करें फ्रेंड, तो इसमें आप लोग को पासपोर्ट साइज फोटो लगेगा, पासपोर्ट साइज कलर फोटो लगेगा, जिसमें फ्रेंड कलर फोटो में किस तरह का फोटो रहना चाहिए आप लोग को समझना जरूरी है। आप लोग को फ्रेंड एक सिलेट लेना होगा, सिलेट आप लोग को लेना होगा, सिलेट लेकर आप लोग को छाती फिर दोनों हाथ से रखना होगा और उस पर फ्रेंड लिखा रहना चाहिए आपका नाम, और जिस दिन आप लोग फोटो खिंचवाते हैं उस स्लेट पर लिखा रहना चाहिए। काला कलर का स्लेट रहेगा जिसको पर व्हाइट कलर से आपका नाम और जिस दिन फोटो खिंचवाते हैं उसका डेट रहना चाहिए। और ये फोटो फ्रेंड ये हाल ही का रहना चाहिए, एक सप्ताह के अंदर का आप लोग को अगर फोटो रहता है तो आप लोग को चलेगा, अन्यथा नहीं चलेगा। यानी इसी महीने का रहना चाहिए, मई महीने का ही फ्रेंड आप लोग का फोटो रहना चाहिए, डेट रहना चाहिए उस स्लेट पर।
ब्लैक कलर का स्लेट रहेगा जिसको पे आपका नाम और जन्म डेट लिखना रहना चाहिए, समझे ना फ्रेंड। मैं क्या क्या बताया फ्रेंड, 10th 12th का marksheet, Aadhaar card, caste certificate, निवास प्रमाण पत्र, फिर कैरेक्टर सर्टिफिकेट यानी चरित्र प्रमाण पत्र और पासपोर्ट साइज फोटो रहना चाहिए, समझे ना। और जो फॉर्म भरा जाएगा फ्रेंड वो दोनों का बता रहे हैं, SSR और MR दोनों का, वो 13 मई 2024 से फॉर्म भराना स्टार्ट होगा, जो कि 27 मई 2024 तक भरा जाएगा। और सभी कैटेगरी को, चाहे जनरल हो, OBC हो, SC ST हो, महिला हो, सभी को फॉर्म भरने में 649 रुपया लगेगा, समझे ना फ्रेंड। फ्रेंड इस वैकेंसी से कोई भी डाउट रहता है या कोई भी वैकेंसी से कुछ भी डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं आप लोग को कमेंट के माध्यम से डाउट को सोल्व करने का कोशिश करूंगा। फ्रेंड वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और गवर्नमेंट जॉब से अपडेट पाने के लिए फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए फ्रेंड जय हिंद।